हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है राधिका। जल्दी से इस सेशन में जुड़ जाइए। बहुत ही खास, बहुत ही दमदार, शानदार, जानदार आपका ये सेशन होने वाला है। क्यों? क्योंकि मैंने जैसे कि आपको बोला था 27 तारीख को हम करने वाले हैं अपना मेंटी क्विज सेशन, जो काफी ज्यादा स्पेशल सेशन रहने वाला है। क्यों? क्योंकि 40 मिनट में मैं आपको करवाऊंगी इसमें 30 क्वेश्चन। 40 मिनट में, ओनली 40 मिनट्स में 30 क्वेश्चंस कर लेंगे तो काफी ज्यादा कंटेंट, मटेरियल और बहुत सारी चीजें, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलेंगे। साथ में इस सेशन के जो क्वेश्चंस होंगे ये 100% लिख के रख लेना कि इनमें से आपके पक्का नीट के पेपर में से क्वेश्चन फंसेंगे। 3-4 क्वेश्चन पक्का आपके नीट के पेपर में आएंगे। क्यों बोल रही हूँ? क्योंकि मैंने इस सेशन में 2-3 चैप्टर्स को कंबाइन करके आपको क्वेश्चन दिए, तो हर चैप्टर में से ऐसे क्वेश्चंस लिए जो दमदार क्वेश्चन होंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, टाइम मैं आपका ऑन करूंगी, 20 सेकंड में आपको सिर्फ दूंगी, 20 सेकंड्स ओनली। क्वेश्चन पढ़ूंगी, बहुत शॉर्ट एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगी, डायरेक्ट आपको आंसर मिलेगा, क्योंकि 40 मिनट के सेशन में 30, धीरे धीरे करते हुए हम इस सेशन को टाइमिंग भी बढ़ाएंगे, मतलब टाइमिंग हम टाइमिंग और क्वेश्चन ज्यादा रखेंगे, ऐसे हम फ्यूचर में करेंगे। फिलहाल आप जानदार तरीके से पहले तो सभी सेशन में जुड़ जाइए, सेशन को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको सेशन पसंद आए, और कमेंट करिएगा डायरेक्ट इस क्वेश्चन का, ठीक है। मैं डायरेक्ट बताऊंगी, आज मैं किसी का नाम नहीं लूंगी, क्योंकि भैया नाम अगर लिया तो भैया 40 मिनट तो यूं ही निकल जाएंगे, तो आप कमेंट करिएगा आप सभी, ठीक है बेटा। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने 20 सेकंड आपको दिए जाएंगे। Which of the following is a transgenic plant? Flavr Savr, Meloidogyne incognita या फिर सिनोरेबिडिटिस एलिगेंस या फिर ओराइजा सटाइवा। निम्नलिखित में से कौन सा एक परजीवी पौधा और ट्रांसजेनिक पौधा है? फ्लेवर सेवर टमाटो, मेलोडिगाइन गुप्त, सिनोरेबिडिट एलिगेंस या फिर ओराइजा सैटिवा। उत्तर आप सभी का जानदार, शानदार, दमदार ही आना चाहिए। इनमें से कौन सा आपका क्या है ट्रांसजेनिक प्लांट? तो समय आपका हो चुका है। आंसर है इसका फ्लेवर सेवर टमाटो। क्या है उत्तर इसका? Flavour saver tomato. ध्यान रखिएगा, फ्लेवर सेवर जो आपका टमाटो है, फ्लेवर सेवर टमाटो आपका फर्स्ट ट्रांसजेनिक प्लांट है। सबसे पहला ट्रांसजेनिक अगर कोई प्लांट है तो वो है आपका फ्लेवर सेवर टमाटो। ध्यान रखना। अगर एनिमल में बात करूं तो आपकी जो आ, अगर एनिमल में बात करूं तो आपकी जो फ्रूट फ्लाई है और जो आपका माइस है, ये आपके फर्स्ट ट्रांसजेनिक एनिमल्स है। अगर एनिमल्स में बात करूं तो आपके जो फर्स्ट ट्रांसजेनिक एनिमल्स है उसमें आपका हाउस, आपका फ्रूट फ्लाई आता है जो कि ड्रोसोफिला होती है, और आपका माइस, इसको भी नोट कर लेना। मेलोडिगाइन इनकोग्निशिया और सीनोरेब हैबिटेट एलिगेंस जो है, ये दोनों आपके नीमेटोड्स हैं। क्या है? निमेटोड जो कि आपके एनिमल्स होते हैं बेटा, जंतु। और आइजा सटाइवा नहीं होगा, और आइजा सटाइवा नहीं होगा, धान का बोटेनिकल नेम है। First option is your right answer. Question number second देखिए क्या बोल रहा है। Hirudin can be extracted from a transgenic plant Brassica napus, Bacillus napus, BT brinjal, BT Brassica napus. Hirudin आपसे पूछा है, आपको 20 सेकंड दिए जाएंगे इस क्वेश्चन के लिए, उत्तर दीजिएगा। हिरुदिन को ट्रांसजेनिक पौधे से निकाला जा सकता है, किस पौधे से ये पूछा गया है? Brassica napus, brassica, uh, brass, uh, Bacillus napus, BT brinjal, BT Brassica napus. समय आपका हो चुका है। इस उत्तर का, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन, जो कि है आपका ब्रासिका नेपस। जिन जिन बच्चों का फर्स्ट ऑप्शन आपका आंसर बहुत शानदार दमदार तरीके से आप उत्तर कर रहे हैं, जिन जिन बच्चों का फर्स्ट ऑप्शन सही आया वो बहुत ही दमदार चल रहे हैं बेटा। अभी तो दो क्वेश्चन हुए हैं, आठ मार्क्स जोड़ लेना, पहले क्वेश्चन का चार, दूसरे क्वेश्चन का चार, टोटल आठ मार्क्स अभी बन चुके हैं। ठीक है, तीस क्वेश्चन करते करते कितने बन जाएंगे? ठीक है, एक सौ बीस टोटल आपके मार्क्स का आपका ये टेस्ट है, मेंटी क्विज है। आप मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा कि एक सौ बीस में से कितने मार्क्स आपको मिले हैं। ब्रासिका नेपस इसका सही उत्तर हो जाएगा। आपका जो हिरोडिन है, हिरोडिन आपका एक एंटी कोगुलेंट होता है, ध्यान रखना, एंटी कोगुलेंट होता है। क्या होता है? Anti coagulant. आपका ये जो ब्रासिका नेपस है, ये एक आपका एक, आ, ये आपका एक हाइब्रिड प्लांट है जो दो प्लांट्स की कॉम्बिनेशन से बना है, और इस प्लांट में आपका हिरुदिन पाया जाता है, हाइब्रिड प्लांट है, हिरुदिन पाया जाता है। हिरुदिन क्या है आपका? एंटी कोगुलेंट, एंटी संकदन है, मतलब संकदन को होने से रोकता है, क्लॉटिंग को होने से रोकता है। कौन? आपका हिरुदिन, ध्यान रखना। बीटी ब्रिंजल आपका बेसिलस थुरिनजेनेसिस मॉडिफाइड प्लांट है, बीटी जिसमें बेसिलस थुरिनजेनेसिस बैक्टीरिया की जीन हमने डाली और उसको रूपांतरित किया, तो ये भी गलत हो जाएगा ना। तो बीटी ब्रासिका नेपस होगा, और ये तो नाम ही गलत दिया रखा है। बेसिलस आपका बैक्टीरिया होता है और नेपस इसकी स्पीसीज है, तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन क्या है आपका, एकदम सही उत्तर है। अब आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, और टाइमर को मैंने ऑन कर दिया है। क्वेश्चन है आपका, which of the following genetically engineered microbe is used in scavenging of oil spills by digesting hydrocarbons of oil, crude oil? जल्दी से उत्तर दीजिएगा, काफी अच्छा क्वेश्चन है आपका। पहला option Pseudomonas fluorescens, second option Rhizobium meliloti, third option Pseudomonas putida, fourth option Trichoderma. जल्दी से आंसर दीजिएगा, समय आपका काफी हो चुका है। निम्नलिखित में से किस अनुवंशिक रूप से इंजीनियर सूक्ष्म जीव का उपयोग कच्चे तेल से, कच्चे तेल के हाइड्रोकार्बन को पचाकर तेल रिसाव की सफाई में किया जाता है? क्वेश्चन आप, अच्छा ये भैया बंद नहीं हुआ, चलिए इसको बंद कर देते हैं पूरी तरीके से। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, आंसर आ जाना चाहिए, क्या होगा? बहुत इजी क्वेश्चन है। बोला है स्केवेंजिंग oil spills, scavenging oil spills. उत्तर दीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका, उत्तर आपका आना चाहिए आप सभी का। स्केवेंजिंग ऑयल ऑयल स्पिल्स, ठीक है, क्या आंसर आया है बच्चों का? वेरी गुड, मतलब ऐसा भैया शानदार आप उत्तर करते हो कि मजा सा आ जाता है, समझ में आ जाता है कि भैया बच्चे जानदार ही जुड़े हैं। ठीक है बेटा, इसका आंसर हो जाएगा, आप ध्यान रखना, सूडोमोनास पेट्यूडा। सूडोमोनास पेट्यूडा इसका सही उत्तर हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, Pseudomonas putida, third option is your right answer. Trichoderma आप सभी पढ़ते हो, बायो कंट्रोल एजेंट है, बायो कंट्रोल एजेंट है। राइजोबियम बैक्टीरिया के बारे में आप जानते हो कि ये आपके नाइट्रोजन फिक्सिंग आपके बैक्टीरिया होते हैं। तो इन सभी बातों को जानने के बाद भैया अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है क्वेश्चन नंबर फोर्थ। यहाँ पर भी मैं टाइमर को ऑन कर रही हूँ, आप आंसर दीजिएगा सभी। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है आपका, technique to detect HIV in suspective AIDS patient in asymptomatic stage. आपका अ, स्पर्शोन्मुख अवस्था में संदिग्ध एड्स रोगी में एचआईवी का पता लगाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली तकनीक है। उत्तर दीजिएगा क्या हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपका, समय आपको 20 सेकंड का ही मिलेगा बेटा, वो सिर्फ मेरे पढ़ने का एक्स्ट्रा टाइम है, लेकिन तुम्हारे को एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखना, तुम्हें एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलेगा। क्या तुम्हें एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलेगा, ये आप ध्यान रखिएगा। चलिए आंसर दीजिए क्या हो जाएगा। PCR, serum analysis both one and two या फिर यूरिन एनालिसिस। अगर आपको एचआईवी सस्पेक्ट करना है, लेकिन जो एड्स पेशेंट है, मतलब जो एचआईवी जिसको एचआईवी वायरस जिसके अंदर है, उनमें अभी एड्स के इतने सिम्टम्स नहीं है, तो भैया आप उसके लिए किस वाले मेथड का प्रयोग करेंगे? पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ये आपसे बोला गया है। उत्तर दीजिएगा, सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए, अभी तक सभी बच्चों का आंसर नहीं आया, सभी बच्चे आंसर दीजिए सभी। वेरी गुड, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया आंसर दीजिए। पहला तो आपका क्या है यहाँ पर, वेरी गुड, तो इसका आंसर एकदम सही है आपका PCR, polymerase chain reaction, polymerase chain reaction इसका एकदम आपका सही उत्तर आ रहा है, बहुत बढ़िया।
बिल्कुल, तो मार्क कर लीजिएगा, A option is your right answer. Mark कर लीजिएगा, A option is your right answer. बेटा बोथ वन एंड टू नहीं होगा, सीरम एनालिसिस नहीं होता, सिर्फ पीसीआर, जो कि आपका क्या है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, जो कि क्या है आपका पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, और पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया भी हम इसको कहते हैं, पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया भी हम इसको कहते हैं। मार्क करिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, इसी के साथ क्या बोल रहे हैं, Eli Lilly an American company is famous famous for, first option producing growth hormone synthesized by recombinant DNA technology, second preparing two DNA sequences corresponding A and B chains of human insulin and introduce them into the plasmid of E. coli to produce insulin chains, producing pest resistant plant by RNA interference, producing vitamin A enriched rice. तो इली लिली अमेरिकन कंपनी ने क्या प्रोड्यूस किया था? इंसुलिन प्रोड्यूस किया था। क्या प्रोड्यूस किया था? इंसुलिन। ग्रोथ हार्मोन भी नहीं, ना तो आर, ना तो राइस, ना तो पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट। इसका सेकंड ऑप्शन इसका जानदार शानदार दमदार उत्तर हो जाएगा, मार्क कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या बोल रहा है, थोड़ा सा देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला था ये मेंटी क्विज सेशन है, फास्ट ही होगा, लिमिटेड एक्सप्लेनेशन और ज्यादा काम, ज्यादा कंटेंट आपको इस क्लास में मिलेगा। ये आपकी, आप मतलब हंड्रेड परसेंट गारंटी मेरी तरफ से, तीस क्वेश्चंस प्रॉपर आपको समझ में आ जाएंगे, परेशान मत होइएगा मैम समझ में नहीं आएंगे, समझ में आएंगे। चैप्टर हमने किया है, तीन चार चैप्टर के जो क्वेश्चंस मैंने दिए इसमें से पक्का आपका नीट का कोई ना क्वेश्चन क्वेश्चन बनेगा। तीन में से चार, तीन चार क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो कहीं ना कहीं नीट के पेपर में फंस जाएंगे, क्योंकि ये पेपर मैंने इस तरीके से सेट किया है कि आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल ये रहेगा। चलिए उत्तर दीजिएगा, समय आपका हो चुका है। The protein products of the following BT toxin cry one AC and cry two AB are responsible for controlling. Cry one AC और क्राई टू एबी किसको कंट्रोल करते हैं? कॉटन बॉलवॉर्म को कंट्रोल करते हैं, ध्यान रखना। वहीं पर क्राई वन ए बी, वहीं पर क्राई वन ए बी जो आपका होता है वो आपका कॉर्न बोरोअर का होता है। किसका होता है? कॉर्न बोरोअर का ध्यान होता है, ध्यान रखिएगा। First option is your right answer. Question number six देखिए, Bacillus thuringiensis BT strain have been used for designing biofertilizers, biometallurgical techniques, biomineralization process, bioinsecticidal plant. जैव उर्वरक, जैव धातुक्रम तकनीक, जैव खनिजीकरण प्रक्रिया या फिर जैव कीटनाशक पौधे। समय आपका हो चुका है, इसका आंसर होगा बायो इंसेक्टिसाइडल प्लांट, क्योंकि सभी को पता है कि बीटी की जो जीन होती है जो कि टॉक्सिन प्रोड्यूस करती है वो प्लांट में डाली जाती है, जैसे बीटी कॉटन, बीटी ब्रिंजल वगैरह, बीटी कॉटन वगैरह, इन सभी में डाली जाती है और इन प्लांट्स को रेजिस्टेंट बनाया जाता है to the attack of insect. किन किन अटैक के, जैसे आप पढ़ते हैं डिप्टेरेंस, लेप्टोपटेरेंस, डिप्टेरेंस, ये सारे क्या हैं जिसमें आर्मी, बर्डवॉर्म वगैरह आते हैं। आपके एग्जाम्पल जो भी आपके इंसेक्ट्स होते हैं सब इसमें आते हैं, मतलब कि आपके जो इन कैटेगरीज में आते हैं लेपिडोपटेरेंस, डिप सीलोपटेरन्स, ये तीन आपकी इंसेक्ट की कैटेगरीज हैं, इसके एग्जांपल्स हैं, जैसे कि सीलोपटेरन्स, जैसे कि आपके इनमें हाउस फ्लाइज और आपके मॉस्किटोज वगैरह भी आते हैं, आर्मी बर्डवॉर्म जैसे आपके इंसेक्ट्स आते हैं। ये सब इन प्लांट को क्या करते हैं, संक्रमित और रोग करते हैं, जिनसे बचाने के लिए हम बेसिलस थुरिनजेनेसिस की जीन डालते हैं, जो ये टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, जो इन इंसेक्ट को किल कर देता है जैसे ही उसके गट में पहुंचता है। ठीक है बेटा, तो bio insecticidal plant. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, डीएनए और RNA segment tagged with a radioactive molecule is called. रेडियोधर्मी अणु के साथ टैग किए गए डीएनए या आरएनए खंड को कहा जाता है क्या? प्लाज्मिड, वेक्टर, प्रोब या फिर क्लोन। डीएनए और RNA segment tag with a radioactive element, ध्यान रखना जब रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल के साथ हम टैग करते हैं तो उसको कहते हैं हम प्रोब। क्या कहते हैं? प्रोब, ध्यान रखना। Third option is your right answer. Clone तो आप सभी को पता है, क्लोन आपका मॉर्फोलॉजिकल और जेनेटिकली सिमिलर ऑर्गेनिज्म होता है, मॉर्फोलॉजिकल और जेनेटिकली सिमिलर ऑर्गेनिज्म होता है, जेनेटिकली सिमिलर ऑर्गेनिज्म होता है, ऑर्गेनिज्म होता है। वहीं पर वेक्टर क्या है? वेक्टर आपका संवाहक है जो आपकी फॉरेन जीन को क्या करते हैं, कैरी करते हैं, जिसकी प्रॉपर्टीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि भैया एक वेक्टर में, एक वेक्टर में ओराई होना चाहिए, origin of replication, selectable markers होने चाहिए, ध्यान रखना सेलेक्टेबल मार्कर्स, ओराई, और उसमें क्लोनिंग साइट होनी चाहिए जहां पर रिस्ट्रिक्शन एंजाइम कट लगाते हैं। ये वेक्टर की प्रॉपर्टीज है, लक्षण है। और प्लाज्मिड क्या होता है? Plasmid is your extra chromosomal, extra chromosomal मतलब आपके जो आपका बैक्टीरिया है उसके जेनेटिक क्रोमोसोम के अलावा एक और डीएनए होता है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर, सर्कुलर गोलाकार होता है, सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड, द्विरज्जुक होता है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, द्विरज्जुक होता है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। लिख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करिए, question number eight, an improved variety of transgenic basmati rice. बताइए ट्रांसजेनिक बासमती चावल की एक, अ, उन्नत किस्म, give high yield but has no characteristic aroma, does not require chemical fertilizer and growth hormone, gives a high yield and is rich in vitamin A, is completely resistant to all insect pest and disease of paddy. तो ये भी गलत है, ये भी और ये भी। बचा सिर्फ एक जो कि थर्ड ऑप्शन है कि इसकी हाई यील्ड होती है और विटामिन ए रिच और beta carotene rich. Beta carotene क्या है? Beta carotene is a precursor of vitamin A, मतलब बीटा कैरोटीन विटामिन ए का निर्माण करता है, तो इसलिए प्रिकर्सर बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या बोल रहे हैं, which enzyme deficiency will lead to a disease called skid. जैसे कि आपको पता है अभी हमने अपना चैप्टर खत्म किया है बायोटेक्नोलॉजी एप्लीकेशन, जिसमें हमने जीन थेरेपी पढ़ी थी एडीए एंजाइम के बारे में।
एडीए की डेफिशिएंसी और एडिनोसाइन डी एमिनेस की डेफिशिएंसी के कारण आपका स्किड रोग होता है, जो कि आपका सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी क्या है? Severe combined severe combined immunodeficiency severe combined immunodeficiency ध्यान रखना। और आपका सही उत्तर होगा adenosine deaminase first option is your right answer. Hindi में मार्क कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ क्या बोल रहे हैं? A chimeric DNA is formed by, बताइए काइमेरिक डीएनए किसके द्वारा बनता है? डिलीटिंग सेलेक्टेबल मार्कर्स के द्वारा, joining C DNA with the plasmid E coli के द्वारा, या फिर एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज के द्वारा। तो एंजाइम बीटा गैलेक्टोसाइडेज तो आप सभी को पता है एक सेलेक्टेबल मार्कर की तरह काम करता है। सेलेक्टेबल मार्कर अलग चीज है। काइमेरिक डीएनए, काइमेरिक डीएनए एक ग्रीक वर्ड से लिया गया है, ध्यान रखना, जिसका मतलब होता है काइमेरा। काइमेरा मतलब होता है हाइब्रिड। ये क्या है? हाइब्रिड डीएनए होते हैं। क्या होता है? हाइब्रिड। हाइब्रिड डीएनए मतलब जैसे कि जो हम कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए है उसमें उसको प्लाज्मिड डीएनए के साथ क्या करते हैं, जोड़ते हैं, और हमारा जो बनता है उसको बोला जाता है काइमेरिक डीएनए। मतलब सी डीएनए जिसको कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए और पूरक डीएनए कहा जाता है उसको प्लाज्मिड के साथ जोड़ा जाता है, और जो डीएनए बनता है उसको काइमेरिक डीएनए बोला जाता है। सी डीएनए याद रखना, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। तो second option is your right answer. Next question पे आ जाते हैं। Restriction in restriction endonuclease enzyme referred to, बोला है प्रतिबंधन में प्रतिबंध एंडोन्यूक्लियस एंजाइम को संदर्भित करता है। बताइए, restriction in restriction endonuclease enzyme refers to, first option cleaving of phosphodiester bond in DNA by the enzyme, second option cutting of DNA at specific position only, third option prevention of bacteriophage multiplication in bacteria, fourth option cutting each of the two strand of DNA at specific points in sugar phosphate backbone. उत्तर दीजिए क्या होगा? देखिए उत्तर दीजिए, समय आपका हो चुका है। Restriction in restriction endonuclease enzyme refer to cleaving of phosphodiester bond, phosphodiester bond in DNA by the enzyme, या फिर cutting of DNA at specific position, या फिर प्रिवेंशन ऑफ बैक्टीरियोफाज मल्टीप्लिकेशन, तो ये नहीं होगा। Cutting of each of two strand of DNA at specific point in sugar phosphate, अच्छा ये आपका एकदम सटीक आंसर है। Cutting each of the two strand, दोनों स्ट्रैंड को कट किया जाता है स्पेसिफिक पॉइंट पे, जिसको रिस्ट्रिक्शन साइट भी बोलते हैं, क्लोनिंग साइट भी बोलते हैं, जहां पर कट किया जाता है। और ये जो साइट होती है ये आपकी स्पेसिफिक साइट होती है, ध्यान रखना। और इसमें आपके डीएनए के जो शुगर फॉस्फेट जो बॉन्ड होते हैं, शुगर और फॉस्फेट के बीच में जो फॉस्फोएस्टर बॉन्ड होता है उसको ब्रेक डाउन किया जाता है। तो फोर्थ ऑप्शन सबसे ज्यादा सटीक आंसर है, ध्यान रखना, सबसे ज्यादा सटीक आंसर है आपका, टू द पॉइंट आंसर है आपका फोर्थ ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए क्या बोल रहे हैं, which of the following represent a Palindromic sequence in our DNA. Palindromic sequence में मार्क करना है तो पहला ही ऑप्शन मुझे पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का दिखाई दे रहा है। What is palindromic sequence? मतलब होता है जब हम इसको आगे से पढ़ते हैं या फिर हम इसको पीछे से पढ़ते हैं, जो सीक्वेंस होता है वो सेम होता है। जैसे जी ए ए टी टी सी, जैसे यहां से पढ़ो तो जी ए ए टी टी सी, मतलब first option is our right answer. Question number thirteen देखिए क्या बोल रहा है। In plant biotechnology polyethylene glycol is used in, पादप जैव प्रौद्योगिकी में पीईजी का प्रयोग किसके, किस लिए किया जाता है? उत्तर आप सभी का आना चाहिए, किस लिए किया जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपका है, बताइए। Protoplast isolation, cell culture preparation, protoplast fusion या फिर हार्डनिंग के लिए, बताइए। In plant biotechnology PEG is used for, तो ध्यान रखना पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल मेनली कल्चर के लिए यूज किया जाता है, किसके लिए? Protoplast isolation, cell culture preparation, protoplast fusion या फिर हार्डनिंग। तो ध्यान रखना पीईजी को फ्यूजोजन भी बोला जाता है, फ्यूजोजन, क्योंकि कहीं ना कहीं ये फ्यूजन में और फ्यूजन में मदद करते हैं, तो प्रोटोप्लाज्म फ्यूजन में ध्यान रखना, नाम से ही पता चलता है फ्यूजोजन भी बोला जाता है पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of one of the following is used as vector for cloning genes into higher organism. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपको ऐसे क्वेश्चंस अभी दिखाई दे रहे होंगे जो कभी रिपीट नहीं आपने पढ़े होंगे। ये क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चन है जो आपने इधर उधर किसी बुक में नहीं पढ़े होंगे, या फिर मैंने भी आपको ऐसे क्वेश्चंस नहीं करवाए, एकदम अलग क्वेश्चंस लेके आई हूँ, एकदम अलग क्वेश्चंस लेके आई हूँ जो कहीं ना कहीं आपके नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस सेशन को जरूर देखना है आप सभी ने, ये सेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए छोटा सेशन है, मतलब फोर्टी, फोर्टी फाइव मिनट्स का है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है बेटा, इस बात को आप ध्यान रखना। इसके क्वेश्चन मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, कोई भी क्वेश्चन अगर इस क्लास से नीट के पेपर में आए तो और तुमने नहीं किया होगा इस सेशन तो बहुत पिटोगे बेटा तुम। चलिए देखिए भैया आंसर क्या हो जाएगा, समय आपका हो चुका है, बताइए which one of the following is used as vector for cloning genes into higher organism. तो एकदम क्लियर होता है retroviruses, first option is the right answer. Salmonella typhimurium तो टाइफाइड करता है, तो ये तो पैथोजन है, रोगजनक है। राइजोपस निग्रिकन्स, ये तो भैया आपका एक अलग ही आपने दे दिया राइजोपस, ये तो आपका क्या है, आपका फंजाई है, कवक है राइजोपस। तो बचा आपका बैक्यूलो वायरस। बैक्यूलो वायरस ध्यान रखना आपके जो इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, इनवर्टिब्रेट्स जिसमें आपके इंसेक्ट्स आते हैं, अकशेरुकी जो जीव होते हैं, अकशेरुकी जो जीव होते हैं इनवर्टिब्रेट्स, जैसे कि फॉर एग्जांपल इंसेक्ट वगैरह, ठीक है, इनके लिए वेक्टर का यूज किया जाता है बैक्यूलोवायरसेस को। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका retrovirus is your right answer. Retroviruses में ध्यान रखना एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। क्यों? क्योंकि ये जो आपके होते हैं ना बेटा, ये इनमें आरएनए इनका जेनेटिक मटेरियल होता है और ये आरएनए को रिवर्स करते हैं। मतलब जैसे डीएनए से आरएनए बनता है और ट्रांसक्रिप्शन बोला जाता है, वैसे आरएनए से यहाँ पर सीडीएनए बनता है। जो डीएनए बनता है ना उसको बोला जाता है सीडीएनए और कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए क्या बोल रखा है, सीडीएनए। देखिए अभी मैंने सीडीएनए के बारे में बताया और ये क्वेश्चन बड़ा ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से। First option formed by reverse transcriptase, cloned DNA, circular DNA is your plasmid, recombinant DNA is your hybrid DNA कह सकते हो। तो ये तो नहीं होगा, उत्तर क्या हो जाएगा, first option is your right answer. बहुत शानदार, बहुत दमदार, बहुत जानदार तरीके से आप सभी का उत्तर है, वेरी नाइस। जल्दी से सभी सेशन में बताए, इतने धीरे धीरे नहीं ज्वाइन करना, जानदार तरीके से ज्वाइन करना है आपको सेशन को, ठीक है बेटा। चलिए तो नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर 16 के ऊपर। विच वन ऑफ द, यहां से अब आपका मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट शुरू हो चुका है। Which one of the following is correctly match, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? ओनियन का बल्ब, जिंजर का सकर, कैलीमिडोमोनास का कोनिडा, कोनिडिया, ईस्ट का जूस्पोर। तो किसके द्वारा ये रिप्रोड्यूस करते हैं? तो भैया ईस्ट बडिंग के द्वारा रिप्रोड्यूस करते हैं, और आपको ध्यान हो कोनिडिया फंजाई में बनते हैं कोनिडियोफोर्स के ऊपर। जूस्पोर्स किस, कैलीमिडोमोनास जो है वो आपके जूस्पोर्स के द्वारा रिप्रोड्यूस करते हैं, प्रजनन करते हैं। जिंजर का राइजोम होता है, ना कि सकर। उत्तर आपका कौन सा सही है? सिर्फ एक, जो कि ओनियन। ओनियन के जो व्हाइट व्हाइट होते हैं ना बेटा, ओनियन का देखिए जो प्याज का, जो प्याज आप काटते हैं, ठीक है, स्लाइसेस में काटते हैं ना प्याज को, तो जो ये होते हैं ना जो छोटे से निकल के आते हैं व्हाइट व्हाइट कलर के, पिंकिश व्हाइट कलर के होते हैं, दे आर कॉल्ड बल्ब। तो ओनियन में क्या होता है, बल्ब होता है, ध्यान रखना, जो कि इनके वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का साधन भी है। चलिए तो आज ही क्वेश्चन नंबर 17 के ऊपर, थॉर्न ऑफ बोगनविलिया। तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका जो बोगनविलिया का जो थॉर्न होता है, इट इज मॉडिफाइड स्टेम, तना का रूपांतरित है। ये मैंने आपको सारा क्लास में करवा रखा है। इसमें जो स्टेम है वो टेंड्रल में भी मॉडिफाई होती है, किसमें, कुकरबीटा में, तो ये भी आप ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। Whorled simple leaves with reticulate venation. Whorled मतलब क्या होता है, वर्ल बोला जाता है, मतलब कि सारी पत्तियां एक पॉइंट से निकल रही है, वर्ल्ड इसको बोला जाता है। रेटिकुलेट, रेटिकुलेट मतलब, रेटिकुलेट मतलब वेन्स जो है वो इस तरीके से रेटिकुलेट, एक जालीदार स्ट्रक्चर बना रही है, जालीदार नेटवर्क जैसा, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से, चलिए इस तरीके से दिस इज रेटिकुलेट वर्ल्ड। और वर्ल्ड रेटिकुलेट और सिंपल लीव्स किसमें होती है, ध्यान रखना, वर्ल्ड आपके दो में होती है, एक एलेस्टोनिया होता है, आपके एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, एनसीईआरटी को खोल के देखिएगा आप सभी, एनसीईआरटी का आपका क्वेश्चन है जहां पर वर्ल्ड फाइलोटैक्सी को एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। आपकी लीफ की अरेंजमेंट एलेस्टोनिया और नीरियम, इन दोनों में वर्ल्ड टाइप की क्या होती है, फिलोटैक्सी होती है, ध्यान रखना, बाकी नहीं है इसका कोई भी उत्तर, ठीक है बेटा। तो आपका Alstonia is your right answer. Next, इन सारी चीजों को, इन सारे ऑप्शंस को आप अपनी एनसीईआरटी में खंगालना, मैंने थ्योरी में आपको एक एक ऑप्शंस को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, लिखवाया गया है सारे को। ये आपका काम है कि चाइना रोज दे रखा है तो चाइना रोज में किस प्रकार की होती है, अल्टरनेट, ठीक है। चाइना रोज मस्टर्ड आप पढ़ते हैं, कैलोट्रोपिस नीम किस प्रकार की फिलोटेक्सी, किस प्रकार की लीफ की अरेंजमेंट होती है, सब आपको खुद लिखना है। ये आपको होमवर्क दे दिया मैंने इस क्वेश्चन में। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, hypanthodium is a specialised type of, तो ध्यान रखना हाइपंथोडियम, सायंथियम, ये सब क्या है आपके, और वर्टिसिलास्टर, वर्टिसिलास्टर, सायंथियम और हाइपंथोडियम क्या आपके इनफ्लोरोसेंस है, क्या है पुष्पक्रम, ये आपके स्पेशलाइज्ड टाइप के क्या है पुष्पक्रम। ध्यान रखना फ्लैशी एक्सिस होता है, हाइपंथोडियम का फ्लैशी एक्सिस होता है और नीचे एक कैविटी जैसा होता है, गोलाकार होता है और कैविटी होती है। इस कैविटी के अंदर क्या होता है, फ्लावर्स होते हैं। इस कैविटी के अंदर क्या होता है, फ्लावर्स जो होते हैं वो यूनिसेक्सुअल होते हैं। क्या होते हैं, यूनिसेक्सुअल। ध्यान रखना फ्लैशी एक्सिस होता है, इसके पास एक कैविटी होती है, इस कैविटी के अंदर फ्लावर्स होते हैं जो, जो कि यूनिसेक्सुअल होते हैं, मतलब एक लिंगी, या तो मेल फ्लावर होगा या तो फीमेल फ्लावर होगा। हाइपंथोडियम इस प्रकार की इन्फ्लोरेसेंस होती है। नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर 20 पे, पेटियोल इज विंग्ड इन, तो ध्यान रखना यहाँ पर जो दो ऑप्शन दे रखे हैं सिट्रस और डियोनिया लीफ, ये आपका कैसा है, विंग्ड पेटियोल है। इसमें कैसा पेटियोल है, कैसा पत्रावंत है, ध्यान रखना पेटियोल विंग्ड है, ठीक है, पेटियोल विंग्ड है साइट्रस, सिट्रस और डायनसोनिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोल रखा है, an example of axile placentation is, बहुत इजी है, एक्साइल प्लेसेंटेशन आपको बताना है, एक्साइल प्लेसेंटेशन आपको बताना है, बहुत इजी क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है। एक्साइल मतलब जो आपकी जो सेंटर से इस प्रकार, अगर ये आपका आ, क्या है, ये आपका ओवरी है, तो आपकी जो प्लेसेंटा है वो इस तरीके से एक्सियल अरेंजमेंट करता है, अक्षीय इस तरीके से उसका अरेंजमेंट और स्थिति होती है, और यहाँ पर आपके ओव्यूल्स डेवलप करते हैं, ओव्यूल्स डेवलप करते हैं और बीजांड आपको बताना। और पॉलीएडल्फस भी यहाँ पर दे रखा है, पॉलीएडल्फस भी यहाँ पर कंडीशन आपको दे रखी है। Anthers are present in argemone, dianthus या फिर लेमन या फिर मैरीगोल्ड। उत्तर दीजिएगा। एक्साइल प्लेसेंटेशन का आपको यहाँ पर दे दीजिएगा। एक्साइल प्लेसेंटेशन किसमें होता है, यहीं से आपका उत्तर आ जाएगा। आपका टाइम हो चुका है, आंसर आप दीजिएगा शानदार तरीके से, कोई दिक्कत नहीं, आप आराम से मतलब दे सकते हैं, पर जानदार तरीके से सही उत्तर दीजिएगा सोच समझ के, ठीक है। अब ये आपका क्विक रिवीजन टेस्ट था, यहाँ से आपको पता चल गया होगा कि मेरे कितने गलत आ रहे हैं, मैं कहाँ पर गड़बड़ी कर रहा हूँ, यहाँ से आपको ये समझ में आ गया होगा बेटा, ठीक है। अब आप मुझे बता सकते हैं एक्साइल प्लेसेंटेशन, एक्साइल प्लेसेंटेशन आपकी लेमन में होती है, किसमें? लेमन में, सिट्रस फ्रूट में, citrus, lemon, orange, C option is your right answer, mark कर लीजिएगा। मैरीगोल्ड आपको पता है गेंदा और आपका सनफ्लावर में बेसल प्लेसेंटेशन, मार्क करिएगा इसे। क्वेश्चन नंबर 22 मतलब लिख लीजिएगा इसे। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, the ovary is half inferior in flowers of, तो मैंने आपको पहले ही बोला था, क्लास में बोला था, इसको इस प्रकार लर्न करना, plum peach rose, plum peach rose is your half in, half inferior, और इसको कहा जाता है सबसे पहले हाइपोगाइनस जिसमें सुपीरियर ओवरी होता है, देन आपका आता है पेरीगाइनस जिसमें हाफ इंफीरियर होता है, फिर आ, आपका आता है क्या, फिर आपका आता है इपीगाइनस जिसमें इंफीरियर होता है। तो प्लम पीच रोज इसका एग्जाम्पल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 23, non albuminous seed is produce in, जैसे कि मैंने आपको ये भी क्लास में पढ़ाया है एल्बुमिनस सीड और नॉन एल्बुमिनस सीड के बारे में, जल्दी से आप सभी का उत्तर आ जाना चाहिए। देखिए इसमें सिर्फ हम क्वेश्चन पे फोकस कर रहे हैं, आपके कमेंट के ऊपर नहीं, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, तो परेशान नहीं होना है। आपको क्वेश्चन क्लियर होंगे क्योंकि यह सारे चैप्टर्स हमने पढ़ रखे हैं, तो मुझे नहीं लगता किसी भी बच्चों को कोई भी डाउट इन क्वेश्चन में होगा। बाकी मैं एक्सप्लेन भी करती जा रही हूँ। Non albuminous seed is produce in wheat, pea, maize और कैस्टर। तो यहाँ पर सिर्फ एक ऑप्शन है पी। आपको पता है पी बीन में क्या होता है, पी बीन और ग्राम में, इनमें आपका नॉन एल्बुमिनस सीड होता है जिसमें एंडोस्पर्म नहीं होते हैं और अभ्रूणपोषी बीज भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रखा है, an example of false fruit is, false fruit का एग्जाम्पल एकदम क्लियर है, बनाना तो आपके पार्थिनोकार्पिक फ्रूट है और ग्रेप्स भी होती हैं, ये भी मैंने आपको एग्जाम्पल, ग्रेप्स भी आपकी पार्थिनोकार्पिक फ्रूट होते हैं। पार्थिनोकार्पिक फ्रूट वो होते हैं जो विदाउट फर्टिलाइजेशन बनते हैं, बिना निषेचन के फल बनते हैं, ठीक है, मतलब पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट कुछ नहीं हुआ, फ्रूट बन गया भैया, कोई निषेचन नहीं हुआ यहाँ पर। और ऐसे फ्रूट में बीज नहीं होते हैं, ग्रेप्स और बनाना। एप्पल आपके फॉल्स फ्रूट में आते हैं, ध्यान रखना। फॉल्स फ्रूट में आपके एप्पल किससे डेवलप करता है, थैलेमस से।
किससे बनता है? थैलेमस, और जिसको पुष्प आसन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पुष्प आसन बोलते हैं, ध्यान रखना। आपका पियर नाशपाती भी आता है इसमें, साथ में आपका स्ट्रॉबेरी भी थैलेमस से बनता है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है बेटा। चलिए, ये option is your right answer. Question number 25 पे आएंगे, क्या बोल रहे हैं? Which one of the following set of animals share a four chambered heart? Amphibians, reptiles, birds. तो एम्फीबियन में 3 चैम्बर्ड होता है, रेप्टाइल्स में 4, बर्ड्स में भी 4, क्रोकोडाइल्स में 4 चैम्बर, बर्ड्स में 4 चैम्बर, मैमल्स में 4। टर्टल्स, लिजार्ड्स, क्रोकोडाइल्स, क्रोकोडाइल्स में होता है लिजार्ड, टर्टल्स काट दो, लिजार्ड, मैमल्स, मैमल्स में होता है, बर्ड्स में होता है, इसको काट दो, बचा सिर्फ एक ऑप्शन बी। तो बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का क्या है आपका? एकदम सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर 26 क्या बोल रहा है? Which of the following pairs of animal has non glandular skin? तो ध्यान रखिएगा, नॉन ग्लैंडुलर स्किन आपके जो बर्ड्स और मैमल्स होते हैं, बर्ड्स और mammals they have non glandular skin. तो बताइए भैया कौन सा सही होगा? Which of the following pairs of animal has non glandular skin? तो कहां पर कौन कौन से आ रहे हैं बताइए भैया, उत्तर क्या होगा? Non glandular skin. Time को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया, उत्तर दीजिएगा। स्नेक और फ्रॉग आपका दे रखा है, कैमलियन और टर्टल आपका दे रखा है, फ्रॉग और पिजन आपका दे रखा है, और क्रोकोडाइल और टाइगर आपका देख रखा है। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा आपका सही उत्तर होगा। क्या बोला गया है? Non glandular skin. Non glandular skin मतलब क्या होता है? जिनमें कोई भी ग्लैंड्स नहीं होते, मतलब आपकी जो स्किन है उनमें ग्लैंड्स नहीं है, कुछ बन नहीं रहा, ठीक है। सॉरी एम्फीबियंस और सॉरी ये मैंने शायद उल्टा बोल दिया, आपका जो एम्फीबियंस है मैंने शायद उल्टा बोल दिया, आप इसको करेक्ट करेंगे। आपके जो एम्फीबियंस होते हैं एंड जो आपके मैमल्स होते हैं, उभयचर और जो आपके मैमल्स है, उभयचर और mammals, they have glandular skin, they have glandular skin. इनकी कैसी स्किन होती है? ग्लैंडुलर, मतलब ग्रंथि में जो कुछ सिक्रीट करती है। वहीं पर जो आपके एव्स होते हैं और आपके रेप्टाइल्स होते हैं, आपके सरीसृप होते हैं और आपके पक्षी होते हैं, इनकी नॉन ग्लैंडुलर। अब आपको नॉन ग्लैंडुलर कैसे चेक करनी है? पक्षी को चेक करो और रेप्टाइल को। पक्षी कौन सा है यहाँ पर, पक्षी कौन सा है यहाँ पर, पक्षी यहाँ पर दे रखा है क्या? और एव्स और रेप्टाइल्स को चेक करो, एव्स और रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स सरीसृप, भैया चेक करिए, पिजन तो नहीं होगा, डी ऑप्शन आपका नहीं होगा, डी ऑप्शन नहीं होगा आपका एकदम, ठीक है। और कौन सा सही होगा भैया देखिए, और कौन सा सही होगा? कैमलियन। कैमलियन और टर्टल दोनों ही आपके रेप्टाइल्स हैं, और रेप्टाइल्स की स्किन कैसे होती है? नॉन ग्लैंडुलर, और साथ में एव्स की भी नॉन ग्लैंडुलर होती है, बस उनकी टेल पर एक प्रीन ग्लैंड होता है, ये ध्यान रखना। एव्स की टेल पर एक ग्लैंड होता है इसकी टेल पे, जिसको प्रीन ग्लैंड बोलते हैं, बस। इसके अलावा they have non glandular skin, तो इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर 27 क्या बोल रहे हैं? Birds and mammals share one of the following characteristics as a common feature, pigmented skin, alimentary canal with some modification. इसको आप ठीक करेंगे, this is 27।
ठीक है बेटा, पिगमेंटेड स्किन ध्यान रखना, मैमल्स और एव्स दोनों की ही स्किन पिगमेंटेड नहीं होती। Alimentary canal with some modifications, तो ये दोनों का सेम नहीं होता। वीवी पैरिटी आपको पता है कि बर्ड्स होती हैं, they are ओवी पैरस, अंडा देती हैं, एग लेइंग करते हैं, तो ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत। बचा आपका warm blooded animal. Warm blooded animal और उसको होमियोथर्मिक भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? होमियोथर्मिक। और ये आपके एव्स और मैमल्स का एक कॉमन फीचर है। हम भी समतापी है, वो भी समतापी है, दोनों अपने बॉडी के इंटरनल टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकते हैं, नियंत्रित कर सकते हैं। इस बात को ध्यान रखना, मतलब कांस्टेंट रख सकते हैं हम अपने बॉडी के टेम्परेचर को कांस्टेंट, वो भी अपने बॉडी के टेम्परेचर कांस्टेंट, हम भी अपने बॉडी के टेम्परेचर को कांस्टेंट रख सकते हैं, स्थिर, जो कि 37 डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 28 क्या बोल रहे हैं, which one of the following is oviparous. निम्नलिखित में से कौन सा एक अंडाशय है? प्लेटिपस, फ्लाइंग फॉक्स, एलिफेंट या फिर वेल। तो ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। ओवीपैरस एक है, एक्सेप्शन है मैमल में, जो कि प्लेटिपस है, जिसको आप प्लेटिपस, देखिए आपको फर्स्ट ऑप्शन ही दे रखा है, तो इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 29, यहाँ पर आपको मैच द फॉलोइंग करना है, ये हिंदी में दे रखा है, यहाँ पर आपको ऑप्शन दे रखे हैं, पहले मैच कर लीजिए। 16 to 15 of paired, uh, pairs of gill slits, heteroserial caudal fin, air bladder और आपका पॉइजनस स्टिंग किसमें होता है। तो ये उत्तर आपका है, जल्दी से उत्तर दीजिए, समय आपका हो चुका है, मैच आपको करना है। चलिए तो उत्तर दीजिएगा क्या हो जाएगा, बहुत शानदार तरीके से सभी का आंसर आना, सभी का आंसर आना चाहिए। चलिए शानदार तरीके से उत्तर दीजिएगा, बेहतरीन आंसर आना चाहिए। क्वेश्चन आपके सामने हिंदी में भी जल्दी से देखिए, गिल स्लिट के 6 से 15 जोड़े, heteroserial caudal fin, air bladder जहर का डंक, ऑस्टियोथिस आपका कॉन्ड्रक्थीज दे रखा है, कॉन्ड्रक्थीज, ऑस्टिक्थीज, साइक्लोस्टोमेटा और ट्राइगोन। तो आपको ये ऑप्शन दे रखे हैं, अब आपको सही ऑप्शन को चयन करना है, सही ऑप्शन को आपको क्या करना है, चूज करना है, सही ऑप्शन को क्या करना है, चूज करना है। तो सबसे पहली बात, जो हमारे 15 पेयर गिल स्लिट्स होते हैं, they are found in your Chondrichthyes. किसमें पाए जाते हैं? कॉन्ड्रक्थीज में पाए जाते हैं बेटा, ये ध्यान रखना, किसमें पाए जाते हैं? कॉन्ड्रक, सॉरी आपका, सॉरी इसमें पाए जाते हैं साइक्लोस्टोम से, थोड़ा सा गलत हो गया। 6 to 15 pairs of gill slits are found in your cyclostomes में पाए जाते हैं। हेट्रोसीरियल कोडल फिन होती है आपकी कॉन्ड्रक्थीज में। एयर ब्लैडर और पॉइजनस स्टिंग, पॉइजनस स्टिंग आपकी किसकी होती है? ट्राइगॉन की, और एयर ब्लैडर आपका फोर्थ ऑप्शन होगा, सी का फोर्थ। तो अब मार्क कर लेते हैं ए का सेकंड, बी का थर्ड। तो देख लेते हैं ए का सेकंड किसमें, ए का सेकंड, बी का थर्ड और सी का फोर्थ और, और डी का फर्स्ट। डी का फर्स्ट, चलिए एक बार देखते हैं। हाँ बिल्कुल सही है। तो आपका बी ऑप्शन इसका जानदार शानदार मालदार आंसर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, क्या बोल रहा है? Bilaterally symmetrical and acoelomate animals are exemplified by bilateral symmetry and acoelomate animal. Acoelomate भी है मतलब कोई गुहा नहीं है। मीजोडर्म इज नॉट लाइंड, मतलब cavity is not lined by mesoderm. तो भैया acoelomate condition of bilateral symmetry मतलब लेफ्ट और राइट दो इक्वल हाफ्स में कटते हैं। एनालिड्सा, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थस और एस्केलमिन्थस। तो यहाँ पर मुझे इतना पता है एनालिडा, देखिए यहाँ पर जो एस्केलमिन्थीज है, जो आपके एस्केलमिन्थीज होते हैं, एक तो आपके क्या होते हैं प्लेटीहेलमिन्थीज, एस्केलमिन्थीज, एनालिडा और आर्थ्रोपोडा। एस्केलमिन्थीज में सूडोसिलोमेट होती है कंडीशन, एसिलोमेट तो होती नहीं है। टीनोफोरा, टीनोफोरा जो आपका है इसमें एसिलोमेट होती है but not bilateral symmetry. Annelida they have your this, they are coelomate animals, ठीक है, बाइलेटरल तो होती है लेकिन सिलोमेट। तो इसमें सही उत्तर बनेगा आपका Platyhelminthes. C option is your right answer, Platyhelminthes is your right answer. यहीं पर हमारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। यहाँ तक आपका मेंटी क्विज था। होप आप सभी को ये धुआंधार तरीके का सेशन पसंद आया होगा। देखिए ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन किया हमने कम समय में, मेंटी क्विज का यही मतलब होता है, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन कम समय में, ज्यादा से ज्यादा कंटेंट आपके पास। सारे क्वेश्चंस को कॉपी में जरूर लिखिएगा, एक्सप्लेनेशन को जितनी भी है उसको नोट करिएगा, क्योंकि आज ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दी इसीलिए क्योंकि आज मेंटी क्विज सेशन था। ठीक है बेटा, सेशन को लाइक जरूर करना और शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ जो भी NEET 2022 की तैयारी कर रहे हैं, और लाइक जरूर करना क्योंकि आप ही को कितनी बार बोला है कि आप ही हमारे मोटिवेशन और ऊर्जा के साधन है। और कमेंट जरूर करिएगा कि आपको ये कैसे सेशन कैसे लगा, कि आपको ये सेशन दोबारा से चाहिए ये भी कमेंट कीजिएगा कि आपको ऐसा ही सेशन मेंटी क्विज वाला जिसमें कम समय में ज्यादा क्वेश्चन करे, 40 मिनट में 30 क्वेश्चन, अब नेक्स्ट किसी सेशन में 40 मिनट में 50 क्वेश्चन भी करेंगे, भैया कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। ऐसे चैप्टर्स उठाएंगे जो हमने पढ़ रखे होंगे, ऐसे चैप्टर्स जो आपको क्लास में मैंने करवाए हैं उसी के क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा कम समय में। तो ये तो आपको थ्योरी इन सभी की पता होगी क्योंकि सब करवाया मैंने क्लास में, तो इसमें आपको ज्यादा प्रॉब्लम हुई नहीं होगी। इसी के साथ सेशन को यहीं पर रखते हो। आप सभी का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।